देखे एक शब्द है मजहब, तो इस टूड़ियो में मजहब को हिंदे में क्या बोलते हैं और इंग्लिश में क्या अर्थर मतलब होता है, दोनों में जानेंगे, एक्साम्पल से हैं, सेंटेंसे में शब्द को यूज़ करके अच्छी तरह से समझेंगे, तो चलिए यूड़ियो को स्टार्ट करते हैं क्या मतलब होता है मजहब का, देखे मजहब को बोलते हैं हम वो धार्मिक तरीका जिनको उस धार्म के मानने वाले या फॉलो करने वाले फॉलो करते हैं मानते हैं, क्या मतलब वा मजहब का, मजहब का मतलब वा धार्मिक संपरदाय, पंथ, मत, एक एश्वर वाद या बहु देवता वाद पर आधारित धार्मिक विश्वाज, मतलब धार्म, दीन, इमान, भक्ती को हम मजहब बोलते हैं, इंगलिश में मजहब को बोला जाता है the belief in a god or gods, इसके शब्द हैं मजहब के religion, godlessness, faith, belief, way, course, mode, or manner, and it is in love, और भी इंगलिश में इसके शब्द हो सकते हैं मजहब के, अब एक्जामपल से sentences में समझते हैं, जैसे बोलेंगे आम बोल्चा में तो इस तरह से शब्द को परियोग करेंगे, कि इंडोनेशियाई लोग यह कहने में गर्व महसूस करते हैं, कि इसलाम हमारा मजहब है, लेकिन रामायन हमारी संस्कृती है, मतलब वाइंगलिश में, इंडोनेशियन आर प्रॉड तो से डाट इसलाम इस आवर रिलिजन बट रमायन इस आवर कल्चर, दूसरा एक्जामपल है कि मलेशिया का अधिकारिक मजहब इसलाम है, मतलब वाइंगलिश में, मलेशियाज ओफिशल रिलिजन इस इसलाम, तो रिलिजन का मतलब मजहब, तो हिंडी और इंगलिश में एक्जामपल के साथ में अच्छी तरह से समझ दिया है, थैंक्स वर वाचिंग एजुके अरडेस,